नमस्कार दोस्तों, आज हम JKPSI Mock test second, हमने फर्स्ट भी डाला था, आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना। आपने इसको ऐसे अटेंड करना है जैसे कि आप फाइनल पेपर दे रहे हो, ठीक है। और मेरे आंसर करने से पहले ही आंसर करने हैं आपने, और अपनी तैयारी को चेक करना है कि 120 में से कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, कौन से सेक्शन आपकी वीक है, किस पे अभी टाइम बचा हुआ है, ठीक है, अभी काफ़ी टाइम है तो अच्छे से रिवाइज़ करना है। ये जो पेपर है ये मॉडरेट, ठीक है, बेसिक लेवल का है, मॉडरेट लेवल का है, नहीं ज़्यादा हाई नहीं ज़्यादा लो, ठीक है। अब इसके रिस्पॉन्स से और मेरे को कमेंट करके बताना, नेक्स्ट अगर आपको चाहिए होगा मैं कमेंट में देखूंगी, और जो नेक्स्ट वीक में थोड़ा हाई लेवल का पेपर सेट करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा हिस्ट्री से है, the earliest city discover in India, ठीक है, सबसे पहले कौन सी सिटी डिस्कवर की गई थी इंडिया में? फर्स्ट ऑप्शन है हड़प्पा, मोहनजोदारो, पंजाब या फिर सिंध, ठीक ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है हड़प्पा, ठीक है। जो फर्स्ट साइट थी वो हड़प्पा थी, हड़प्पा डिस्कवर की थी, तभी इसको हम हड़प्पा सिविलाइजेशन भी बोलते हैं, और इसका नाम क्या है, इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है। और जो मोहनजोदारो है वो फर्स्ट, उसको हम माउंट ऑफ डीड, ठीक है, माउंट ऑफ डीड ऐसे पूछें कि माउंट ऑफ डीड किसको बोलते हैं, तो वो मोहनजोदारो। मोहनजोदारो से एक और, एक और क्वेश्चन निकलता है कि जो largest city, largest city Mohenjodaro थी और लार्जेस्ट साइट राखीगढ़ी थी। इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारा, हमारा हड़प्पा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the famous poet Kalidas lived in the court of, ठीक है, जो एक फेमस कवि हैं कालिदास, वो कौन से को, मतलब किसका टाइम पीरियड था, उसके टाइम पीरियड में ये कवि थे। फर्स्ट ऑप्शन चंद्रगुप्त, और सेकंड है इसका यहाँ पे चंद्रगुप्त सेकंड, कुमारगुप्त, समुद्रगुप्त या फिर चंद्रगुप्त फर्स्ट, ठीक है। ये किसके टाइम पीरियड में थे? Chandragupta second, very important question, Chandragupta second, ठीक है, option A is correct. Chandragupta second के टाइम में ही एक चाइनीज था, चाइनीज ट्रैवलर आया था, क्या नाम था उसका? फाहिन, ठीक है, फाहिन, ठीक है, ऐसे पूछ सकते हैं फाहिन किसके टाइम पीरियड में आया था? चंद्रगुप्त सेकंड के। और ये जो कुमार गुप्ता है, इन्होंने एक बड़ी फेमस यूनिवर्सिटी बनाई है, नालंदा यूनिवर्सिटी, ठीक है, नालंदा यूनिवर्सिटी। ये बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है, नालंदा यूनिवर्सिटी किसने बनाई है। अब समुद्रगुप्त, नेपोलियन ऑफ इंडिया, ठीक है, नेपोलियन ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं? समुद्रगुप्त को, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर वन। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, when and where was the first Jain council held, ठीक है, कब और कहाँ फर्स्ट जैन काउंसिल हुई थी? वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये बुद्धिस्ट की काउंसिल है या फिर जैन की काउंसिल है, ये सारी पढ़नी है। फर्स्ट ऑप्शन है 200 बीसी पाटलिपुत्र, 300 बीसी पाटलिपुत्र, 250 पलवापुरी या फिर वैशाली। तो ये आप सभी को पता होगा, इसका ऑप्शन देखो, टिक लगाओ, करेक्ट करो, ठीक है। तो ये option C is correct, 300 BC Pataliputra. Pataliputra कहाँ है अभी रिसेंट? बिहार, ठीक है, बिहार में। और जो सेकंड जैन काउंसिल थी वो कहाँ हुई थी? बलवी, ठीक है, बलवी ये गुजरात में पड़ता है और दोनों ही चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे हुई थी, ठीक है। इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारा option number C. Next question है question number fourth, in whose region did Hiuen Tsang come to India? मतलब कि किसके टाइम पीरियड में हुआन सॉन्ग इंडिया में आए थे? फर्स्ट क्वेश्चन समुद्रगुप्त, हर्षवर्धना, चंद्रगुप्त या फिर स्कंद गुप्त, ठीक है। तो ये हमारे जो जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री है उसमें भी ये आ, कश्मीर में आए थे, तो आपने ऑप्शन में बताना है कि काराकोरम डायनेस्टी या अवंती, मतलब आपने वो ऑप्शन कमेंट करके बताना है, ठीक है। ये आए थे हर्षवर्धना के टाइम में, ऑप्शन सी इज इम्पोर्टेंट, ठीक है, option C, option C is correct, ठीक है। तो हर्षवर्धना को हम last greater Hindu emperor of India ऐसे पूछ सकते हैं, who was the last greater Hindu emperor of India, ये कौन है? हर्षवर्धना, ठीक है, हर्षवर्धना कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं ये? पशुपति, ठीक है। तो option C is correct. Next question है हमारा, the first medieval ruler to propound the divine theory of kingship, very important, ठीक है। फर्स्ट मेडिवल रूलर कौन था जिसने the divine theory of kingship दी थी? इल्तुमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी या फिर रजिया सुल्तान। तो इसका हमारा करेक्ट ऑप्शन है बलबन। बलबन ने दी थी। ये कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे? स्लेव डायनेस्टी, स्लेव बोलो या फिर इल्वरी डायनेस्टी, ठीक है। और जो रजिया सुल्तान है वो फर्स्ट वुमेन, ठीक है, फर्स्ट वुमेन सुल्तान कौन है, फर्स्ट वुमेन रूलर कौन है इंडिया की? रजिया सुल्तान। किसकी बेटी थी? इल्तुमिश की, ठीक है। थर्ड बैटल ऑफ पानीपत किस कब हुई थी? ठीक है, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत कब हुई थी? 1761, 1526 या 1739 या फिर 1556। ये हुई थी 1761 अफगान के साथ मराठा के साथ, ठीक है, option A is correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन है who termed Cripps proposal as a post dated cheque in crashing bank. ठीक है, पोस्ट डेटिंग चेक। ठीक है, क्रिप्स प्रपोजल को पोस्ट डेटेड चेक किसने बोला था? अंबेडकर जी ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने, एनी बसंत ने या फिर गांधी जी ने? ये बोला था गांधी जी ने। ठीक है, 1942 में ये प्रपोजल आता है, वही डोमिनेंट स्टेटस, डोमिनेंट स्टेटस, तो गांधी जी ने बोला था इसको। ठीक है, जो अंबेडकर हैं वो ड्राफ्टिंग ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन उसके चेयरमैन थे, फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, और एनी बेसेंट कौन है? First women president of Indian Congress. Indian Congress की first women president Annie Besant है, और नहीं फर्स्ट वुमेन एनी बेसेंट है और फर्स्ट इंडियन जो है वो सरोजनी नायडू जी हैं। ठीक है, और सरदार वल्लभ भाई पटेल तो आपको पता ही है, iron man of India. Next question है हमारा, who was called the father, father of local self government in India. ठीक है, जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है उसके फादर किसको बोलते हैं? Option Lord Ripon, Lord Dalhousie, Lord Lytton या फिर हार्डिंग। ये हैं लॉर्ड रिपन। ठीक है, जो पंचायत के फादर कौन है? वो हैं Lord Ripon. Option A is correct. Question number ninth, ये जो का, काकोरी रॉबरी केस है ये रिसेंट अभी न्यूज़ में रहा है, जो यूपी में लखनऊ में इसका एक सेंटर बना रहे हैं इसके नाम पे, तो ये न्यूज़ में रहा है, इसके रिलेटेड आप पूरा पढ़ लेना अच्छे से। A party was form to execute Kakori robbery case in which city. ठीक है, एक पार्टी बनाई थी इस ट्रेन को लूटने के लिए, और ये कौन सी सिटी में, ठीक है, कौन सी सिटी में बनाई थी? ठीक है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक पार्टी, ठीक है, ये बनाई थी। कहाँ इन्होंने पूछा है कि कौन सी सिटी में बनाई थी? लखनऊ, लाहौर, कालपी, कानपुर। तो ये बनाई थी लखनऊ में। ये कब हुआ था? 1925 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first governor general of Bengal. Bengal के फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन बने थे? सॉरी फ्रेंड्स, इसमें ऑप्शन शायद गलत आ गए हैं, लखनऊ, कानपुर, ये बने थे हमारे वैरन हेस्टिंग। ठीक है, लॉर्ड वैरन हेस्टिंग। अब कंप्यूटर सेक्शन के क्वेश्चन है, which register can interact with secondary memory. ठीक है, कौन सा रजिस्टर होता है जो सेकेंडरी मेमोरी के साथ इंटरेक्ट करता है? ये होता है इंस्ट्रक्शन रजिस्टर। ठीक है, ऑप्शन सी इज करेक्ट. इनमें से कौन सा ग्रुप है जिसमें सिर्फ इनपुट डिवाइस है? ठीक है, इनपुट जो इनपुट देते हैं। Option one mouse, keyboard, monitor. ठीक है, मॉनिटर तो नहीं देता है। सेकंड है माउस, कीबोर्ड, प्रिंटर, प्रिंटर भी नहीं देता है।
Mouse, keyboard, plotter, plotter भी नहीं देता है, तो माउस, कीबोर्ड, स्कैनर, ठीक है, स्कैनर क्या है? इनपुट डिवाइस है, माउस और कीबोर्ड तो इनपुट ही है, तो option D is correct. Next question है हमारा, जो लेज़र प्रिंटर है और इंकजेट प्रिंटर है, ठीक है, जो लेज़र प्रिंटर है और जो इंकजेट प्रिंटर है, प्रिंटर है वो किसकी एग्जाम्पल है? इम्पैक्ट की या दोनों की या नॉन इम्पैक्ट की, ठीक है। तो ये नॉन इम्पैक्ट, जो कड़क कड़क कर, कड़क कड़क करके आवाज़ आती है वो इम्पैक्ट होते हैं। तो लेज़र में कहाँ आती है, इंकजेट में कहाँ आती है, ठीक है। इम्पैक्ट में ड्रम वाले हो गए, डॉट प्रिंट हो गए, डेजीविल हो गए, ठीक है। ये किसकी एग्जाम्पल है? Non impact. Option C is correct. Question number fourteen हमारा, optical character reorganisation is known as, ठीक है, रिकॉग्नाइजेशन is known as, ठीक है, ओ सी आर, ठीक है, ओ सी आर को एक को नाम होता है, वो क्या होता है? तो intelligent character recognition, intermediate code reader, inter code reader, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए इज़ करेक्ट, ठीक है। तो इससे हमारे एक और ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है, आई सी आर की फुल फॉर्म, ठीक है, आई मतलब इंटेलिजेंट, सी मतलब करेक्टर, are मतलब रिकॉग्नाइजेशन। और ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं ओ सी आर की full form, optical character recognition, ठीक है, option A is correct. Next question है हमारा, which is the type of a non volatile memory that eraser data in unit called block, ठीक है, मतलब कि कौन सी नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है जिसके हम डाटा को इरेजर करते हैं, मतलब साफ करते हैं, तो उसको हम ब्लॉक बोलते हैं, ठीक है, नॉन वोलेटाइल, ठीक है। नॉन वोलेटाइल मतलब कि जो, जैसे हम फ़ोन का स्विच ऑफ करें तो वो उड़ती नहीं है, ठीक है, वो रहती है। तो फ्लैश मेमोरी, बफरिंग या वर्चुअल मेमोरी या कोई भी नहीं, ये कौन सी है? फ्लैश मेमोरी, ठीक है, ऑप्शन ए इज़ करेक्ट. ऐसे भी हो सकते हैं कि flash memory is a non volatile या फिर वोलेटाइल, क्या है ये? वोलेटाइल। और ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं इससे कि जो फ्लैश मेमोरी है इरेजर डाटा इन यूनिट, ठीक है, यूनिट में डाटा इसका इरेज होता है, साफ होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? ब्लॉक, बफर, कोई भी ऑप्शन, तो इसको हम ब्लॉक बोलते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन से कोई दस क्वेश्चन निकल जाते हैं अगर बंदा अच्छे से पढ़े तो। Question number sixteen, a byte is a collection of, ठीक है, जो बाइट होता है वो किसकी कलेक्शन है, वो आप सभी को पता है, वेरी बेसिक क्वेश्चन है ये। आठ बिट्स, ठीक है, आठ बिट्स, जिसमें आठ बिट्स होते हैं उसको मिला के हम क्या बोलते हैं, एक बाइट बनती है। ये मेमोरी यूनिट्स हैं, ठीक है, option D is correct.
अब Linux is a type of, ठीक है, लिनक्स किसकी टाइप है? फ्रीवेयर, ओपन सोर्स या फिर शेयरवेयर या पब्लिक डोमेनियन। ये है ओपन सोर्स, ठीक है, ये ऑप्टिकल ऑपरेटिंग सिस्टम की टाइप है जिसमें दो टाइप्स हैं उसकी, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर और एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है। एप्लीकेशन जो एक स्पेसिफिक फंक्शन के लिए, जैसे एम एस वर्ड हो गया, एम एस एक्सेल हो गया, ऐप्स वगैरह हो गए, सिस्टम हो गए जैसे लिनक्स, ठीक है। ओपन सोर्स है, मतलब इसका जो सोर्स कोड है वो ओपन है, तो option C is correct. Next question है when sending email, ठीक है, the dash line describe content of a message, very, ठीक है, very easy and simple question. आप सभी ईमेल सेंड करते होंगे, ठीक है, और जहाँ पे आप कंटेंट लिखते हो वहाँ पे क्या होता है, ठीक है, कौन सा नंबर होता है, टू, कंटेंट, सब्जेक्ट या सीसी, ये आप सभी को पता है, सब्जेक्ट, टू, ठीक है, और सीसी क्या होता है, कार्बन कॉपी, जैसे एक मैसेज करोगे तो सभी को चला जाएगा। और एक बीसीसी होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, जो एक बंदे को करना है तो वो पर्सनली उसी को ही जाएगा, ठीक है। तो ये आता है option C is correct, option B, C नहीं। एस एम टी पी, ठीक है, एस एम टी पी की full form simple mail transfer protocol, protocol का मतलब होता है rules, server message text process या फिर शॉर्ट मैसेज टेक्स्ट प्रोसेस या फिर short messaging transfer protocol, option A is correct, ठीक है। हमने बड़े ऐसे मॉडल लेवल के पेपर लिए हुए हैं, क्वेश्चन लिए हुए हैं, ठीक है। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा या फिर आपको अगर नेक्स्ट चाहिए होगा, मैं जो अब नेक्स्ट वीक में लेके आऊँगी वो थोड़ा मॉडरेट हाई लेवल का पेपर होगा वो, ठीक है, डिफ़िकल्ट क्वेश्चन डालूँगी उसमें। तो what is the consider backbone of W W W, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू। अब पूछ रहे हैं कि जो डब्ल्यू डब्ल्यू है उसकी बैकबोन किसको बोलते हैं, U R L, H T M L, H T T P, F T T P. तो इसकी बैकबोन हम बोलते हैं एच टी टी पी। पहला नंबर क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं, डब्ल्यू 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 की full form, W world wide web, very important, world wide web किसने डिस्कवर किया था, टिम बर्नर्स ने। H T T P hyper text transfer protocol, ठीक है, U R L uniform resource locator, H T P hyper text markup या makeup markup language, F T P file transfer protocol, ठीक है, ये सारे प्रोटोकॉल हैं। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है हमारा, ऑप्शन बी is correct.
अब ये जियोग्राफी के क्वेश्चन है, जो डक्कन पैसेज है वो कहाँ पे सिचुएटेड है, किसको वो अलग करती है, ठीक है। डक्कन पैसेज ये करती है साउंड, अ, साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान को, ठीक है, साउथ और लिटिल अंडमान को सेपरेट करती है। एक एट डिग्री आती है, एक नाइन डिग्री आती है, एक टेन डिग्री आती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the correct sequence of Himalaya in descending order. हमने डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाने हैं, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में। ऐसे तो आपको पता ही है हिमालय के पार्ट, पार्ट ग्रेटर हिमालय, हिमाद्री, हिमाद्री कोई ग्रेटर हिमालय, लेसर हिमालय, फिर शिवालिक, ठीक है, ऐसे आते हैं। ग्रेटर हिमालय में कश्मीर, ये इधर नीचे पीर पंजाल, ठीक है, लेसर हिमालय में, फिर उसके बाद आता है नीचे शिवालिक जिसमें जम्मू आता है। लेकिन यहाँ पे बोला है डिसेंडिंग ऑर्डर, तो देखो नेपाल, असम, पंजाब, कुमाऊं, ठीक है, तो यही है डिसेंडिंग ऑर्डर इसका। नेपाल लगाओ पहले, यहाँ आएगा नेपाल, है ना, यहाँ नेपाल, ये यहाँ पे, यहाँ पे नीचे असम, ऐसे आएगा नेपाल, यहाँ असम, फिर यहाँ पे पंजाब, फिर यहाँ पे कुमाऊं, ठीक है। Option A is correct. Second question है हमारा द जंक्शन पॉइंट नीलगिरी, मतलब नीलगिरी किसका जंक्शन है, ठीक है, जैसे नीलगिरी बीच में आता है, किसको मीट करता है, ये किसको मिलाता है, ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट, ठीक है, ये वेस्टर्न घाट है और ये ईस्टर्न घाट, इनको मिलाने वाली पॉइंट हम क्या बोलते हैं, नीलगिरी हिल, ठीक है, नीलगिरी हिल। अ, जो वेस्टर्न घाट है उसकी हाईएस्ट पीक है मुंडी, है ना, अनाई मुंडी, और जो ईस्टर्न घाट है उसकी है द्रुपगिरी, महेंद्रगिरी। The Karakoram highway connect, ठीक है, जो काराकोरम ये हिमालय के ऊपर आता है, काराकोरम रेंज जिसमें लद्दाख रेंज आती है, जस्कर रेंज आती है, तो ये किसको कनेक्ट करता है, हमें क्वेश्चन में पूछा है किसको कनेक्ट करता है, ये आप बताओ खुद। India Nepal, China Pakistan, India China या फिर इंडिया पाकिस्तान, ठीक है, ये आप बताओ खुद। नेक्स्ट क्वेश्चन है Ganga is also known in Bangladesh. Bangladesh में गंगा को हम क्या बोलते हैं, ये हम पद्मा बोलते हैं। भागीरथी कहाँ बोलते हैं, भागीरथी जब ऊपर से आती है ना, ये गुरुमुख से यहाँ पे, तो अलकनंदा के साथ मिलती है, तो वहाँ पे देव प्रयाग बनाती है, उसके नीचे आती है गंगा, ठीक है, गंगा। उससे पहले क्या होती है ये भागीरथी, जो तिरहाई डैम है ना, हाईएस्ट डैम है इंडिया का, वो भी इसी रिवर के ऊपर फाउंड है, ठीक है, भागीरथी के ऊपर, ठीक है। अब क्वेश्चन है हमारा question number twenty six, match the following, Satpura and Vindhya, ठीक है, विंध्या और सतपुरा में कौन सी रिवर आती है, तो ये आपको पता है नर्मदा आती है, है ना। कौन सी आती है? नर्मदा। और जो डेल्टा इन उड़ीसा, उसमें कौन सी रिवर आती है? महानदी, ठीक है, महानदी। हिमावली, हीरांगी, अमरावती, ठीक है, अमरावती, हिरांगी, हिमावली, हिमावालिनी, ठीक है। ये किसकी ट्राइब्यूटरीज हैं? किसकी ट्राइब्यूटरीज हैं ये? कावेरी की, ठीक है, कावेरी की। और सांगपो, सांगपो कौन सी रिवर को हम बोलते हैं? ब्रह्मपुत्र, ठीक है। ब्रह्मपुत्र तिब्बत से निकलती है तो वहाँ पे इसको सांगपो बोलते हैं। जब ये अरुणाचल प्रदेश में एंट्री करती है वहाँ पे हम इसको दिहांग बोलते हैं, ठीक है। फिर ये जब असम में आती है तो इसको हम ब्रह्मपुत्रा बोलते हैं, ठीक। तो जो नर्मदा रिवर है और तापी है, ये दोनों रिफ्ट वैली और वेस्टर्न साइड से बहती हैं, ठीक है, वेस्ट साइड में बहती हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन इतनी बार पूछा हुआ है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में, चाहे एसएससी के हों, जेकेएसएसबी के हों, कि कौन सी स्टेट है हाईएस्ट रेनफॉल, ठीक है, सबसे ज़्यादा बारिश होती है विंटर में, कौन सी स्टेट है ऐसी? पंजाब, केरला, मेघालय, तमिलनाडु, ठीक है। ऐसे तो सबसे ज़्यादा मेघालय चिरापुंजी में होती है, लेकिन विंटर टाइम में ये कहाँ होती है? विंटर टाइम में तमिलनाडु में, ठीक है। किसके कारण होती है? नॉर्थ ईस्ट मानसून के कारण। और जो समर में होती है वो साउथ वेस्ट, ठीक है। और जो जम्मू कश्मीर में होती है विंटर में वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण, ठीक है, जो मेडिटेरियन सी से आते हैं। Question number twenty eight, Pin Valley National Park, ठीक है, जो पिन वैली नेशनल पार्क है वो कहाँ पे है? ये है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में। अभी एक दो मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क थे वो न्यूज़ में थे, एक हैरली था, ठीक है, जो न्यूज़ में रहते हैं वो इम्पोर्टेंट होते हैं, ठीक है, नहीं तो ऐसे तो बहुत ज़्यादा है। Option A is correct. The Bering Strait connect, ठीक है, जो बेरिंग स्ट्रेट, स्ट्रेट होता है पानी की जगह, ठीक है, पानी की जगह दो जगहों को कनेक्ट करती है, तो कौन सी है? Pacific and Arctic Ocean, India and Europe, Red and Mediterranean Sea, Turkey and Europe, ठीक है। तो ये करती है पैसिफिक और आर्कटिक ओशन को, ठीक है। पैसिफिक ओशन जो है वो सबसे बड़ा ओशन है, ठीक है, उसको आर्कटिक ओशन के साथ। और रेड और मेडिटेरेनियन सी को कौन करता है कनेक्ट? स्वेज कैनल, ठीक है, स्वेज कैनल वेरी इंपॉर्टेंट। कौन करता है? स्वेज कैनल। टर्की और यूरोप को बॉस्फोरस, ठीक है। Option A is correct. Question number thirty, deepest lake in the world, ठीक है, डीपेस्ट लेक कौन सी है वर्ल्ड में? Largest lake in the world, largest कौन सी है? Fresh water lake in the world, ठीक है, फ्रेश वाटर लेक कौन सी है वो आपको पता है कौन सी है? कैप्शियन सी, ठीक है। और उसके बाद लार्जेस्ट रिवर इन एशिया वो कौन सी है? यांगपो, ठीक है, कौन सी है? यांगपो, ठीक है। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है हमारा A, deepest lake in the world lake Baikal, largest lake in the world Caspian Sea, और second fresh water lake in the world lake Superior, और largest river in the Asia वो है यांगपो, यांगटी। जो अब पूछा है क्वेश्चन की what are the barrier of a verbal communication. जो वर्बल कम्युनिकेशन, वर्बल होता है जो हम लिख के वर्ड में एक्सप्लेन करें, ठीक है, वो वर्बल होता है, और जो हम स्टाइल ऐसे एक्शन उक्शन करके एक्सप्लेन करें वो नॉन वर्बल। तो उसमें क्या बैरियर आते हैं? Cultural, different language, inability to understand, या सारे, तो सारे ही होंगे ना, ठीक है। Option D is correct. Is an important part of a communication cycle. Communication cycle का इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है? फीडबैक, एड्रेसिंग, रिव्यू या नन। ये आप सभी को पता है, जैसे अभी मैं मॉक टेस्ट बना रही हूँ तो आप फीडबैक दोगे तो वही कम्युनिकेशन करने में मज़ा आता है ना, ठीक है। तो option A is correct. Effective communication होती है उसमें क्या बैरियर होते हैं? फिजिकल बैरियर, इंटरपर्सनल, लिंग्विस्टिक या सारे, ये सारे होते हैं उसमें, ठीक है। Option D is correct. Which can be use to overcome the communication barrier, ठीक है, मतलब किससे आप थोड़ा ओवरकम कर सकते हो, ये हम यूजिंग ट्रांसलेटर, ठीक है। जैसे हमें इंग्लिश नहीं आती, कोई हमारे साथ इंग्लिश बोल रहा है, हम ट्रांसलेटर यूज़ करके थोड़ा कम कर सकते हैं प्रॉब्लम को। Option A is correct. Written communication is, ठीक है, जो रिटन कम्युनिकेशन होती है वो कौन सी है? नॉन वर्बल, विजुअल या वर्बल? ये होती है verbal. Option B is correct. The communication cycle does not include, ठीक है, इनमें से क्या नहीं इंक्लूड होता है? सेंडर तो होगा, मैसेज भी होगा, रिसीवर भी होगा, लेकिन प्रोग्रामिंग नहीं होती है, ठीक है। सेंडर के साथ डीकोडिंग होती है, फिर चैनल, फिर जब रिसीव करते हैं तो इनकोडिंग होती है, ठीक है। ये सीरीज भी पता होनी चाहिए। जैसे आपने शोल्डर को स्ट्रेट रखा है, बॉडी को स्ट्रेट रखा है, कोई बात बता रहा हो, जैसे आर्मी मैन होते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, कौन सी कम्युनिकेशन है? वो है posture. Option C is, sorry B is correct. Oral communication में क्या होता है? उसमें बॉडी लैंग्वेज और फेशियल एक्सप्रेशन दोनों मीट होते हैं, ठीक है, तो इसमें ए और बी दोनों आता है। अब इकोनॉमी के क्वेश्चन है, which of the following is not a method of a estimate national income, ठीक है, जो हमारी नेशनल इनकम होती है आ, उसको कैलकुलेट कर, जब हम उसको कैलकुलेट करते हैं तो कौन कौन सा मेथड होता है, मतलब इसमें से कौन सा मेथड नहीं है। एक्सपेंडिचर मेथड, खर्चा तो हम देखते हैं, प्रोडक्ट मेथड कितने का प्रोडक्ट आया वो भी देखते हैं, इनकम कितनी है लोगों की वो भी हम देखते हैं, लेकिन मैट्रिक्स मेथड नहीं होता। Option B C is correct. ऐसे ही पूछ सकते हैं कि नेशनल इनकम कैलकुलेट करने के लिए कितने मेथड हैं, थ्री या फिर ज़्यादा और भी होते हैं, ठीक है। Who is called the father of economics, ठीक है, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कौन है, ये है हमारे एडम स्मिथ, ठीक है, Adam Smith. Option A is correct. In economic term globalization is the process rapid dash between the country, ठीक है। ग्लोबलाइजेशन कब आया था, एलपीजी रिफॉर्म कब आया था, एलपीजी का मतलब है लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ये नाइनटीन नाइन्टी में आया था, ठीक है। क्या मतलब है ग्लोबलाइजेशन प्रोसेस से क्या होता है कंट्रियों के बीच में, कंपटीशन बढ़ता है, ठीक है। ग्लोबलाइजेशन मतलब जैसे हमने एक डॉल बनाई, बाल उसके फ्रांस से आए, ड्रेस उसकी आई लंदन से, शूज़ आए उसके इंडिया के, मतलब सभी को मिक्स करके। तो इससे ग्लोबलाइजेशन से क्या होता है, कंपटीशन, ठीक है, रैपिड कंपटीशन होता है। ये कब आया था, नाइनटीन नाइन्टी में, ठीक है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ठीक है, जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट होती है वो किस पे depend, natural resource, capital formation, size of market या फिर सब कुछ, ठीक है। जैसे आपने कोई बिजनेस खोलना हो, आप रिसोर्स भी देखोगे, नेचुरल रिसोर्स, ज़मीन भी देखोगे, कैपिटल मनी भी देखोगे, ठीक है, साइज ऑफ मार्केट भी देखोगे कि हाँ इस एरिया में हमने प्लांट कुछ इंडस्ट्री डालना ठीक है या नहीं है, तो सब कुछ देखेंगे हम। ऑप्शन डी इज करेक्ट. जो human development index was develop by, ठीक है, ये किसने डेवलप किया था, अमर्त्य सेन, फ्राइडमैन या फिर मोहम्मद उल हक या फिर किसी ने नहीं, ठीक है। ये किया था मोहम्मद उल हक, ये पाकिस्तान के हैं, इन्होंने किया था। ये जो इसमें क्वेश्चन कैसे बनता है कि इसको कौन ऑर्गेनाइज करता है, U N D P, U N D P United Nation Development Programme, ठीक है, यूनाइटेड नेशन की ये एक बॉडी है, स्पेशलाइज ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। अभी रिसेंट इस बार हमारा जो इंडिया का नंबर है वो वन थ्री टू, ठीक है, इतना रैंक रहा है। फर्स्ट नंबर पे स्विट्जरलैंड और हमारी इंडिया वन थ्री टू, ठीक है। इसमें हम एजुकेशन, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, ठीक है, वो देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the literacy rate in India census दो हज़ार ग्यारह। दो हज़ार ग्यारह के अकॉर्डिंग लिटरेसी रेट कितना था, ये था seventy four point zero four percent, very important, option D is correct.
इनमें से कौन सा ग्रुप है जब महंगाई होती है तो सबसे ज़्यादा ये सफ़र करते हैं? डेटर जो देनदार होते हैं, क्रेडिटर जो लेनदार होते हैं, बिजनेसमैन या होल्डर, ठीक है, क्रेडिटर, ठीक है। जो मॉनेटरी पॉलिसी है इंडिया की वो कौन निकालता है? मॉनेटरी पॉलिसी में हम इंटरेस्ट रेट, मनी के बारे में हम पढ़ते हैं, तो ये आरबीआई, आरबीआई की फुल फॉर्म है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया निकालती है। और जो फिस्कल पॉलिसी होती है वो कौन लाता है? वो सेंट्रल बैंक, ठीक है, सेंट्रल जिसमें हम बजट वगैरह देखते हैं, ठीक है। और जो फाइनेंस फाइनेंस कमीशन है वो दो सौ अस्सी। जो प्राइस थ्योरी है वो किससे रिलेट करती है? Price theory macro, development, public या माइक्रो? तो माइक्रो में करेगी ना ये, ऑप्शन बी इज करेक्ट. अब है नेशनल इनकम इज बेसिकली, ठीक है, नेशनल इनकम क्या होती है basically? Net national product cost, net domestic product at a market price, या फिर net national product at factor cost, ठीक है। नेट नेशनल प्रोडक्ट मतलब फैक्ट्री कॉस्ट, मतलब कैपिटल, लैंड, लेबर सभी का खर्चा देखना। नेट मतलब कि जो डेप्रिसिएशन या सब्सिडी दी है गवर्नमेंट ने, जो हमने खर्चा किया उसको माइनस करके फिर हम जो प्रोडक्ट देखते हैं उसको हम बोलते हैं नेशनल इनकम, उस पर कैलकुलेट करते हैं। फैक्टर कॉस्ट, ठीक है, net national product at factor cost, very important, ठीक है, इसको अच्छे से पढ़ लेना। Net national product at very factor cost. Bank in India were nationalise in first time, ठीक है, फर्स्ट टाइम कब नेशनलाइज हुए थे बैंक? 1969 में, ठीक है, option A is correct. Next question है हमारा, which of the following is also called power house of the cell, ठीक है, power house of the cell किसको बोलते हैं? Golgi body, ribosome, mitochondria, lysosome. ये हम माइटोकॉन्ड्री क्यों बोलते हैं? क्योंकि सारी एनर्जी इसी के अंदर बनती है। किसकी फॉर्म में? एटीपी की फॉर्म में। ऐसे भी पूछ सकते हैं एटीपी की फुल फॉर्म एडिनोसाइन ट्राईफॉस्फेट, ठीक है। तो एटीपी का एक और नाम होता है करेंसी यूनिट, ठीक है, करेंसी यूनिट। और जो लाइसोसोम होते हैं उसको हम सुसाइड बैग, ठीक है, क्वेश्चन में ऐसे पूछे कि सुसाइड बैग किसको बोलते हैं तो वो हम लाइसोसोम, ऑप्शन, इसका option B is correct. Next question है हमारा, जो विनीगर होता है, ठीक है, जो हम सब्जियों में अचारों में डालते हैं सैलड में, उसका केमिकल नेम क्या है? Citric acid, acetic acid, malic acid या पायरुविक एसिड। इसका केमिकल नेम है acetic acid. Malic acid apple में होता है, सिट्रिक एसिड जितने भी खट्टी चीज़ें होती है उसमें होता है, पायरुविक एसिड ग्लूकोज की फॉर्म है, ठीक है। नॉइज़ को हम किस में मेज़र करते हैं, ठीक है, जो शोर होता है उसको हम किस में मेज़र करते हैं, इसको हम डेसिबल, ठीक है, ऑप्शन बी इज करेक्ट. और जो डॉब्सन होता है उसको हम ओजोन लेयर, की थिकनेस को मेजर करने के लिए। जूल, जूल में एनर्जी और वाट, वाट में power. The art and science यहाँ पे ऑफ है, of map making is called, ठीक है, कौन सी आर्ट होती है, कौन सी साइंस होता है जो मैप बनाते हैं? रिमोट सेंसिंग, कार्टोग्राफी, फोटोग्राफी या मैपिंग, ये होता है cartography. Option C is correct. इसमें आंसर ही बता दिया है। कौन सा मटेरियल हम यूज़ करते हैं पेंसिल बनाने के लिए, ऐसे पूछना था, ठीक है, अब तो पता ही होगा आपको। जो रिंग वॉर्म डिजीजेज होती है वो किसके कारण होती है, ठीक है, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, वायरस, फंगस। ये fungus, option D is correct. जो सैलिवा होती है वो डाइजेशन में किसकी हेल्प करती है? स्टार्च, विटामिन, प्रोटीन, फैट्स, ठीक है, तो ये स्टार्च की, स्टार्च एक कार्बोहाइड्रेट की टाइप्स है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट की टाइप्स है। और जो प्रोटीन्स होती है वो पैट, पेट में, और फैट्स होते हैं जो लीवर। ओडोफॉर्म, आइडोफॉर्म एक क्रीम होती है, वो हम कहाँ यूज़ करते हैं, किसके लिए यूज़ करते हैं? वो एंटीसेप्टिक होती है, ठीक है, क्या होती है वो? Antiseptic. Option B is correct. Who invent vaccine of small pox, ठीक है, फॉर स्मॉल पॉक्स, ठीक है, अभी तो हमें ऐसे पता होना चाहिए कोरोना वायरस की टैबलेट को किसने बनाया था, ठीक है, स्पुतनिक 5, कोविड नाइन्टीन, कोवैक्सीन, ठीक है, किसने डिस्कवर की थी। अब स्मॉल पॉक्स, स्मॉल पॉक्स की वैक्सीनेशन किसने इन्वेंट की हुई है? ये इन्वेंट की हुई है हमारी एडवर्ड जीनर ने, ठीक है, एडवर्ड जीनर ने, ठीक है, ऑप्शन बी इज करेक्ट। जो फ्लेमिंग थे उन्होंने पेंसिलिन, लॉयस उसने पेस्चराइजेशन का प्रोसेस दिया था, ठीक है, option B correct. Which plant is called herbal Indian doctor, ठीक है, कौन से प्लांट को हम हर्बल इंडियन डॉक्टर बोलते हैं? आंवला को बोलते हैं। Option A is correct. अब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के क्वेश्चन है कि हमारी 6 लोकसभा की सीट है, उसमें से लद्दाख में कितनी है? 5 जम्मू कश्मीर की हैं, 1 लद्दाख की है, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट। अब पूछा है how many section in Jammu Kashmir reorganisation act, कितनी सेक्शनें हैं जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में? 103, 5 शेड्यूल और 14 पार्ट्स, ठीक है। जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो सभी पे लॉ बना सकती है, मतलब जितनी भी स्टेट लिस्ट है सभी पे लॉ बना सकती है, लेकिन कौन से मैटर पे नहीं बना सकती, वो पब्लिक ऑर्डर एंड पुलिस, ठीक है। जो ये लिस्ट है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन है, जैसे सेंटर, स्टेट, कॉन्करेंट लिस्ट, ये कौन से शेड्यूल में आती है? सेवन्थ शेड्यूल में आती है, ठीक है।
Who was the chief drafter of a article 370? ठीक है, आर्टिकल 370 के चीफ ड्राफ्टर कौन है? एन गोपालस्वामी, सरदार पट-, वल्लभ भाई पटेल, एम के गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू। इन्होंने ही अपॉइंट किया था इनको। ये हैं एन गोपाल स्वामी अ-, अयंगार। अब इसमें से कौन सी ट्रू स्टेटमेंट है वो हमने बताना है। As per Jammu Kashmir Reorganisation Act total number of seat in assembly will be 107। ठीक है, अ, जो मतलब असेंबली है, लेजिस्लेटिव असेंबली है, जैसे रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद क्या हुआ कि यूटी लद्दाख की अलग और जम्मू कश्मीर की अलग। जम्मू कश्मीर को उन्होंने असेंबली तो दी, काउंसिल एबॉलिश कर दी, लेकिन जो यूनियन टेरिटरी लद्दाख है उसको ना ही लेजिस्लेटिव असेंबली ना ही काउंसिल। ठीक है, तो अब यही पूछा हुआ है कि जो असेंबली है उसकी कितनी सीट्स हैं, 107, और उसमें से जो 24 हैं, ठीक है, जो 24 हैं वो खाली रहती हैं। क्यों? क्योंकि वो किसके अंडर आती हैं? पाकिस्तान बोलता है कि हमारा एरिया है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। कितनी पोस्ट हैं? 24। ठीक है, तो ये दोनों ही ऑप्शन ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो ऑक्यूपाई ऑफ पाकिस्तान, ठीक है, पी ओ के, जिसको हम पी ओ के बोलते हैं, उसके लिए कितनी सीट्स हैं? 24, लेकिन ये खाली रहती हैं। अब जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो कौन से सेक्शन में आती हैं? वो आती हैं 47, और जो एबॉलिश की है लेजिस्लेटिव काउंसिल वो 57, ठीक है, और बजट 41। ठीक, जापान की पार्लियामेंट को हम क्या बोलते हैं? ये हम डाइट बोलते हैं। जो हमारी पार्लियामेंट है वो आर्टिकल 70, इसमें लोकसभा, राज्यसभा, राज्यसभा आर्टिकल 80 और जो लोकसभा है वो 81। कौन सी फर्स्ट कंट्री थी जिसने डीपीएसपी को फर्स्ट टाइम अपने कॉन्स्टिट्यूशन में लाया था? ठीक है, मतलब कि हमने कहा, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि हम कहाँ से लेके आए हैं, हम कहाँ से इंस्पायर हुए डीपीएसपी का कंसेप्ट को, इंडिया, आयरलैंड, साउथ अमेरिका या बांग्लादेश। ये आयरलैंड से, आयरलैंड कहाँ से? स्पेनिश से लाए थे। तो डीपीएसपी की full form directive principle state policy. ये नॉन जस्टिएबल है, ऐसे पूछ सकते हैं जस्टिएबल है या नॉन जस्टिएबल। पार्ट 4 में आती है, 1 2 3 4, ऐसे भी लर्न कर सकते हो, पार्ट 4 में आती है। ठीक है, और जो फंडामेंटल राइट है वो पार्ट थर्ड में आते हैं और वो जस्टिएबल है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है how long the constitutional assembly take to final pass the constitution. मतलब कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली बनाई थी कैसे बनी थी, ये कैबिनेट मिशन आया था, ठीक है, 1946 में उसने असेंबली बनाई थी, इसको हम मिनी पार्लियामेंट भी बोलते हैं। मतलब जब तक कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनता तो ये लॉ, इसी ने कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया था, तो इसने कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए कितना टाइम पीरियड लिया था वो पूछ रहे हैं।
ठीक है, ये तो आपको पता ही होगा, तीन साल, ठीक है, तीन साल अप्रॉक्सीमेटली तीन साल। कब पास किया था? दिसंबर नौ nineteen forty six. Option D is correct. Which of the following act introduce the principle of election for first time? मतलब कौन सा एक्ट था जिसमें इलेक्शन को फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया? India council act 909, government of India act 199, government of India act 1935 या फिर 1947। ये किया था 909। और इसी टाइम में first time Muslim communal award, ठीक है, वो भी अनाउंस किए थे। और जो 1990 का है, इस टाइम जो डायरकी थी वो प्रोविंस में आई थी, ठीक है, डायरकी प्रोविंस में आई थी। और जो 1935 का है, फिर डायरकी प्रोविंस से अबॉलिश करके ये सेंटर में आ गई थी बाई कैवरलिज्म। और फेडरल कोर्ट भी इसी के टाइम में स्टैब्लिश, और 1947 में तो देश आज़ाद हो गया, बंटवारा हो गया। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारा option A is correct. Untouchability is abolish and punishable according to, ठीक है, जो अनटचेबिलिटी को ख़त्म कर दिया है और हम अगर कोई ये प्रैक्टिस करता है इंडिविजुअल या स्टेट तो उसको हम पनिशेबल करते हैं कौन से आर्टिकल के रिलेटेड? आर्टिकल 17, ठीक है, ये आर्टिकल जो राइट टू इक्वालिटी है उसके अंदर आता है, ठीक है। तो हमने एक इसकी ट्रिक भी डाली है प्लेलिस्ट में, जैसे ई पाउट 14, 15, 16, 17, 18। 14 में राइट टू इक्वालिटी, 15 में प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, और 16 में अपॉर्चुनिटी, और 17 में अनटचेबिलिटी, और 18 में टाइटल, ठीक है। राज्यसभा के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन कौन होते हैं? ठीक है, एक्स ऑफिशियो का मतलब कि दो दो काम करने वाले। ये राज्यसभा के कौन होते हैं? वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है, और लोकसभा के स्पीकर। राज्यसभा आर्टिकल 80 में आता है, इसका टाइम पीरियड छः साल का होता है और एज जो होती है वो तीस साल के लोग, ठीक है, तीस साल के लोग एलिजिबल होते हैं इसके लिए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन कि कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सी पोस्ट मेंशन नहीं की है? डिप्टी स्पीकर, डिप्टी चेयरमैन या डिप्टी प्राइम मिनिस्टर? तो deputy prime minister, option B is correct. कौन सा आर्टिकल है जो पार्लियामेंट में लोकसभा और राज्यसभा से रिलेटेड है? तो हमारा जो लोकसभा से है, राज्यसभा से 80 और लो, लोकसभा में 81, ठीक है, ऑप्शन ए इज करेक्ट. कौन सा आर्टिकल है जो आर्म्ड रूल, ठीक है, आर्म्ड रूल जैसे पुलिस होगी, आर्मी होगी, ठीक है, जिसके लिए फंडामेंटल राइट रिस्ट्रिक्ट होते हैं, आर्टिकल 33 में आता है, ठीक है, आर्टिकल 33, 32 में कॉन्स्टिट्यूशन रेमेडी जिसको भीमराव अंबेडकर ने हार्ट एंड हार्ट एंड सोल बोला था, ठीक है, हार्ट एंड सोल भी बोला हुआ है। और आर्टिकल 21 जिसमें राइट टू लिबर्टी आता है, और जो 21 ए है वो राइट टू एजुकेशन, ये 82 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था 2002 में, फिर राइट टू एजुकेशन ऐड किया था। Option C is correct. The time gap between two session of parliament, ठीक है, पार्लियामेंट के जो दो सेशन होते हैं उसके बीच में कितना टाइम गैप रहता है, तो वो ऑप्शन ए सिक्स महीने का। अब हमारा इंग्लिश का सेशन है, इसमें हम आइडम और फ्रेज, ठीक है, आइडम और फ्रेज देखेंगे। गूज एग का क्या मतलब होता है? Nothing, unable to produce movement, या फिर डिस्टर्ब, या इनफॉर्मल विजिट। गूस एग, एग ही खराब हो मतलब नथिंग, कुछ भी नहीं कर सकता ये। अब है सिनामियन और एंटीनामियंस। फॉर्मिडेबल, ठीक है, फॉर्मिडेबल का सिमिलर मीनिंग क्या होता है? हॉरिएबल, ट्रिवल, पुअर या काम, ये होता है horrible. Option A is correct. Opposite meaning देखना है हमने डिसीमेट का, ठीक है, डिसीमेट का बिल्ड, ठीक है, बिल्ड ऐसे बोलते हैं ना कि एक ट्रिक भी होती है कि जो थोड़े अलग अलग या एक जैसे जो डिफरेंट लगे तो उसको टिक लगा के आ जाना। जैसे एनिहेशन, मैस्कर, डिस्ट्रॉय एक जैसे लग रहे हैं, इसको नहीं, तो बिल्ड अलग लग रहा है इनसे तो इसको टिक लगा देनी है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आइटम से है, Jijo looking for his lost phone में भी, तो इसका है वाइल्ड गोस चेस चेस। अब इसका है ऑपोजिट मीनिंग सिलेंडर का, सिलेंडर, ये है हमारा heavy. Option D is correct, heavy. Dis डेवन, ठीक है, जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं ये हमने वहीं से उठाए हुए हैं, ठीक है, वहीं से सिनोनिम एंटोनिम लिए हुए हैं, ठीक है। तो ये हेट, इसका मतलब होता है हेट। अब है इनडायरेक्ट स्पीच, ये आप लगाओ इसका करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। I told my teacher I need your help, ठीक है, आपको पता है कि जो पर्सन होते हैं फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेक चेंज होता है, ठीक है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट देखो क्या है, आई है, आई किसके अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा, ठीक है, और फिर देख लो, ठीक लगा इसका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है most stable ecosystem, forest, desert, ocean या फिर माउंटेन, ठीक है, तो ये आएगा हमारा ओशन। अब क्वेश्चन है atmosphere ozonic layer protect us from U B B and C depleting most, ठीक है, जो हमारी ओजोन लेयर होती है एटमॉस्फेयर में वो किससे ख़राब हो रही है, ठीक है, किससे डिप्लीट हो रही है, ठीक है, उसकी जो थिकनेस है वो किससे कम हो रही है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, सी एफ सी से chlorofluorocarbon, option A is correct. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following important biotic factor can affect structure organisation biological community. ठीक है, बायोटिक फैक्टर बताने हैं हमने ऑर्गेनाइजेशन के। Nutrient ability, soil pH, precipitation, predation, competition, disease, ये सभी ही, ठीक है, ये सभी ही इम्पैक्ट डालते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, all the following statement about ecology are correct, लेकिन एक नहीं है इसमें से, ठीक। अब बोल रहे हैं फर्स्ट में जो इकोलॉजी है is the study of interaction between biotic and, ये तो सही बात है, दोनों, दोनों में इंटरेक्ट करते हैं इसमें। और ये डिसिप्लिन है independent from natural selection है इवोल्यूशनरी हिस्ट्री का, study of population and community of organisation, ये भी सही बात है। Increase the level of the organism from individual to ecosystem, ये नहीं, ठीक है, option D is correct. Detritus food chain कहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है, ये डेड ऑर्गेनिक मैटर से, option C is correct. D से डेट्रिक, डी से वो। एसिड रेन को किसने कॉइन किया था, ये जोसेफ क्लर्क ने, ठीक है। एसिड रेन क्या होती है, इसमें नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड होता है, ठीक है। किसको सबसे ज़्यादा काज करती है ये कोहेसिवनेस को, ठीक है। एसिड रेन किसको सबसे ज़्यादा डिफेक्ट करती है? एसिड रेन जब मार्बल के साथ लाइमस्टोन के साथ रिएक्ट होती है तो क्या बनाती है? Calcium carbonate, calcium hydroxide, calcium sulphate, ये कैल्शियम कार्बोनेट बनाती है। Ecological pyramid start with following, ठीक है, जो इकोलॉजिकल पैरामिड होते हैं वो हमेशा किससे स्टार्ट होते हैं? प्रोड्यूसर से, है ना, जो प्रोड्यूस करता है उसी से स्टार्ट होंगे, ठीक है। तो ऑप्शन बी इज करेक्ट. इनमें से कौन सा है जो नॉन रिन्यूएबल सोर्स है? नॉन रिन्यूएबल मतलब जिसको हम बार बार यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है, वो है हमारा कोल, ठीक। अब ऐसे बोल सकते हैं नॉन रिन्यूएबल is conventional या फिर नॉन कन्वेंशनल, ये कन्वेंशनल है, ठीक है, ये कन्वेंशनल है, ऑप्शन ए इज करेक्ट. अब ये हमने प्रीवियस ईयर से ही लिया है, the indigenous catfish in India river are facing threat of extinction because, मतलब क्यों, अ, ये जो कैटफिश है रिवर में वो खतरा मतलब ख़त्म हो रही है, क्यों ख़त्म हो रही है? को एक्सटेंशन, एलियन स्पीशीज आ रही है, हैबिटेट लॉस हो रहा है, या फिर ओवर एक्सप्लोइटेशन। ओवर एक्सप्लोइटेशन जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, इसमें क्या मतलब क्या करना है हमने, इसमें हमने ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है, ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। और जो वीना कन्वेंशन है वो भी ओजोन लेयर से ही रिलेटेड है, ठीक है।
ये आप सभी को कौन सा सब्सटेंस है used in cold country to melt ice, ठीक है, मतलब कोल्ड कंट्री में बर्फ़ को पिघलाने के लिए हम कौन सा सब्सटेंस यूज़ करते हैं? Salt, urea, boric acid, hydrogen peroxide. तो यहाँ पे हम सॉल्ट यूज़ करते हैं, ठीक है, एन ए सी एल, ठीक है, सोडियम क्लोराइड। करंट के क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री है जिसने फर्स्ट हाइड्रोजन ट्रेन स्टार्ट की है? तो ये है हमारी जर्मनी। इसने कितनी 14 ट्रेन स्टार्ट की हैं, first hydrogen train start Germany. Second question है, new ensign of navy India has dedicate to, ठीक है, नेवी इंडिया, इंडिया नेवी आपको पता ही होगा, हिस्ट्री पढ़ी हुई आपने, तो ये कहाँ से? मराठा डायनेस्टी से, ठीक है, मराठा डायनेस्टी को बिलोंग करता है क्या? New ensign of India navy. Who become the first Indian woman to reach final FINA world junior swimming championship, ठीक है, कौन फर्स्ट इंडियन वुमेन थी जो फाइनल तक पहुंची, ठीक है, फाइनल तक पहुंची, ये है हमारी अपेक्षा फर्नांडिस, ये तेरह साल की है, ठीक है, तेरह साल की है अब अपेक्षा फर्नांडिस, जो फर्स्ट इंडियन वुमेन है जो final of FINA world junior swimming championship में पहुंची। वेरी इंपॉर्टेंट, कोई भी नहीं पहुंचा अभी तक, यही है first. In which city India first ever night sky sanctuary will be setup, ठीक है, पहली बार नाइट स्काई सेंचुरी कहाँ पे सेटअप की गई है? जम्मू, लद्दाख, मुंबई, दिल्ली। लद्दाख, यहाँ से रात को भी पूरा हिमालय का व्यू दिखेगा, ठीक है, ऐसे पूछ सकते हैं क्यों की हुई है, क्या मोटिव है, यहाँ से रात को किसका व्यू दिखेगा? हिमालय का। Option B is correct. Next question है, which state confirm international traveller award 2023 for best destination for culture, ठीक है, किसको इंटरनेशनल अवार्ड से, मतलब किसको इंटरनेशनल ट्रैवल अवार्ड दिया गया है बेस्ट डेस्टिनेशन फॉर कल्चर, जो अपने कल्चर को, संस्कृति को प्रोवाइड करता है। तो ये है ऑप्शन केरला, उड़ीसा, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल। तो ये है हमारी West Bengal. Option D is correct. अब है the first Indian defence minister to visit Mongolia Rajnath Singh was gifted a horse to president Ukhnaagiin Khurelsukh. ठीक है, मतलब कि, अ, जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर कौन है? राजनाथ सिंह जी। ये मंगोलिया में गए थे तो वहाँ के राष्ट्रपति ने इनको हॉर्स गिफ्ट किया, तो उसका क्या नाम है? ठीक है, ये ऐसे बोल सकते हैं कि मंगोलिया के राष्ट्रपति का क्या नाम है, ठीक है, और क्या नाम है उस घोड़े का, ऐसे वो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं कि क्या गिफ्ट किया घोड़ा, उस घोड़े का नाम है तेजस। इससे पहले हमारे प्रधानमंत्री गए थे, उनको भी हॉर्स गिफ्ट किया, उसका नाम था कंथका, कंथका।
अभी रिसेंट जो रैंक आई है इंडिया की United Nation Development Programme Human Development Index में तो कितनी है? ये बहुत ख़राब है 132 ठीक है 132 और फ़र्स्ट नंबर पे कौन है? Switzerland. Option C is correct. अब है who was the appointed new chief United Nation right United Nation right के न्यू चीफ कौन अपॉइंट किए गए हैं? ये है वॉल्कर टर्क। ठीक है, Volker Turk. Option B is correct. Very important. Which tunnel receive India Building Congress best infrastructure project award? ठीक है, कौन सा टनल है इंडिया का जिसने India Building Congress best infrastructure project award, best infrastructure project award जीता? ये है हमारा अटल टनल। ठीक है, अटल टनल। ठीक है, ये अटल टनल है, इसकी जो लेंथ है वो 91 है और ये B R O border road organisation ने बनाया था। बी आर ओ कब फाउंड हुई थी? 1960। ये हिमाचल प्रदेश रोहतांग से पास होता है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which country has become the latest member of A I S A? I S A है इंटरनेशनल सोलर अलायंस। ठीक है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इसका हेडक्वार्टर है गुड़गांव हरियाणा में। वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो कौन लेटेस्ट बना है इसका मेंबर? ये हंगरी बना है। ठीक है, हंगरी बना हुआ है। कब फाउंड किया था इसको? 2015 में। किसने फाउंड किया था? हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? गुड़गांव हरियाणा में। वेरी इंपॉर्टेंट। ये हमारे रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चन है। इसमें मैं आपको सिर्फ आंसर बताती चलूँगी, अगर आपको एक्सप्लेनेशन चाहिए होगी तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना, इसके लिए हम सेपरेट वीडियो डाल देंगे, क्योंकि ये वीडियो लेक्चर फिर बहुत लंबा हो जाएगा। ठीक है, अभी फिफ्टी मिनट्स का हो ही गया है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है all tubes are cube, no cube is sky, no word is sky. तो कंक्लूजन दिया हुआ है, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है हमारा ऑप्शन बी। ठीक है, ऑप्शन बी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये भी स्टेटमेंट बेस है, प्लेट आर नाइफ्स वाला। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो हमारा होगा वो है ऑप्शन डी। ठीक है, आइदर वन और आइदर टू। ठीक है, ऑप्शन डी इज़ करेक्ट. मैं ये pdf telegram में भी डाल दूंगी, आप वहाँ पे जा, जाके देख लेना। ठीक है, क्वेश्चन थर्ड। ठीक है, ये तो आपको सामने ही दिख रहा है, ये ऊपर है, ये नीचे है, तो ये वाला ऊपर है, इसको उल्टा करके देखोगे तो ऑप्शन ए आएगा इसका करेक्ट आंसर। ठीक, अब ये जो है ये भी कोड से वर्ड है। ठीक है, कोड से वर्ड है, फ्रेंडशिप, डिफ़िकल्ट, चैलेंज। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी डिफ़िकल्ट आ रहा है कॉमन, और यहाँ पे भी डिफ़िकल्ट है कॉमन, तो नाइन तो डिफ़िकल्ट हो गया आपका।
है ना। उसके बाद हमें बिलीवेबल का पूछा है तो हम नाइन तो नहीं लगा सकते, जहाँ पे नाइन आ रहा है उसको क्रॉस कर दो। फिर उसके बाद हमें सेवन और एट का नहीं पता चल रहा, तो मतलब सेवन और एट हो सकता है। ऑप्शन ए इज़ करेक्ट, आप भी खुद लगाते चलना। तो यहाँ पे पूछा हुआ है the owner of a cell phone shop charge his customer twenty eight percent more than cost price, ठीक है, उसकी कॉस्ट प्राइस होगी कुछ, जैसे एक्स होगी, उससे वो अट्ठाईस परसेंट ज़्यादा कमाई कर रहा है, मतलब उसको गेन हुआ अट्ठाईस परसेंट का, ठीक है, अट्ठाईस परसेंट का गेन हुआ उसको। तो और उसने कितने कस्टमर ने कितने पैसे पेड किए, आठ हज़ार नौ सौ साठ, ये उसका सेलिंग कॉस्ट है, मतलब सेलिंग प्राइस है। तो आपको पता है कि हमेशा यहाँ पे हम कॉस्ट प्राइस एक्स के ले लेंगे और यहाँ पे हम आठ का ये ले लेंगे सेलिंग प्राइस, तो यहाँ पे हम गेन निकालेंगे, तो ये रीअरेंज करके हमारा करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा इसका, सात हज़ार, ठीक है। इजी क्वेश्चन है, ठीक है। कॉस्ट प्राइस दिया है हमें, सेलिंग प्राइस दिया है हमें, गेन दिया हुआ है अट्ठाईस परसेंट, अट्ठाईस परसेंट मतलब कि एक सौ अट्ठाईस लिख सकते हैं क्योंकि गेन हुआ है कॉस्ट प्राइस पे, ठीक है। तो इससे आप इसकी वैल्यू दी है तो कॉस्ट प्राइस इजी निकाल लोगे, ठीक है। ऑप्शन डी इज़ करेक्ट. अब क्वेश्चन है सिक्स हमारा, एवरेज वेट अठारह बॉयज़ इन क्लास इतना, ठीक है, जो अठारह बॉयज़ हैं उसका वेट है फोर्टी फाइव, ठीक है, फोर्टी फाइव, ठीक है, मतलब हमें एवरेज दी है और नंबर दिया हुआ है। सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, एवरेज का क्या फार्मूला होता है, sum upon observation and number of observation, ठीक है। तो एक बार इसका निकाल लेना, फिर जो चार बॉय रिमेनिंग बच गए हैं उसका निकाल देना, फिर उन दोनों को ऐड करके टोटल नंबर बॉय का निकल जाएगा, ठीक है। तो कितना आएगा टोटल नंबर ऑफ बॉय का, six, C forty three point six seven K G. अब सेकंड क्वेश्चन है हमारा, इसकी हमने रेशियो निकालनी है, ये आपको आता ही होगा, ए बी सी, है ना। तो इसका क्या है थ्री फोर और बी सी क्या है हमारा, एक में हमारा दिया हुआ है एट और नाइन, इसको मल्टीप्लाई कर दो, क्या आ जाएगा, टू फोर जा एट और थ्री टू सिक्स, सिक्स एट और नाइन, जहाँ पे ये दिखेगा तो वहाँ पे करेक्ट ऑप्शन, ऑप्शन कौन सा, डी, ठीक है, डी इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर हमें ये दिया हुआ है हमारा डाटा, एवरेज नंबर निकालनी है हमने स्टोर आर, आर की अप्रैल जून जुलाई, इन तीनों को जून, अप्रैल का, जून का, जुलाई का, इन तीनों को ऐड करो और डिवाइड करो तीन के साथ, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। क्या आंसर आएगा आपका, आपका आंसर <clears throat> ए आएगा, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर होगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपने डिफरेंस निकालना है, जो दिया हुआ डाटा तो डिफरेंस निकालना, ऑप्शन डी 133 आ जाएगा। ये डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन क्वेश्चन है, ये भी इजी होते हैं क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेंथ का ऑप्शन है हमारा ए, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ जैसे दिया उन्होंने कि एक लड़का है जो साउथ की तरफ फेस करके खड़ा है, मतलब यहाँ पे साउथ की तरफ फेस करके खड़ा हुआ है, तो वो कितना 43 डिग्री क्लॉकवाइज, ठीक है, यहाँ से वो क्लॉकवाइज घूमेगा तो कैसे घूमेगा, ऐसे आएगा ऊपर, ठीक है, 43 क्लॉकवाइज और 88 एंटी क्लॉक और 90 डिग्री क्लॉकवाइज। इसमें एक ट्रिक भी होती है, जो क्लॉकवाइज हैं जैसे 43 हैं और 90 है, उसको ऐड करना है और एंटी क्लॉक से माइनस करना है, फिर जहाँ से वो फेस करके घुमा हुआ है क्लॉकवाइज घुमाना है, तो जो आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी आंसर है इसका। अब ये भी करेक्ट ठीक ही है आंसर, ठीक है। इसमें आपको पता है कैसे निकालते हैं, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V, ठीक है। अब इसमें देखो डी के आगे कितना है, ए का गैप है, एफ आ गया, और ई के आगे कितना गैप है, ई के आगे हमारा जी, तो एक एक का गैप आ रहा है, तो मतलब अब हम रीड का गैप देखेंगे एक एक का, तो इसका क्या करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा ए ऑप्शन, ठीक है। खुद निकालना है इसको अच्छे से, आपको पता चल जाएगा। अब क्वेश्चन पूछा हुआ है कि अर्बन एजुकेटेड हुआ नॉट हार्ड वर्किंग, ठीक है, एजुकेटेड हैं लेकिन हार्ड वर्किंग नहीं है, तो अर्बन ये आ रहा है पूरा, ठीक, और हार्ड वर्किंग कौन से हैं, ये वाले हैं, और इनमें से एजुकेटेड कौन से हैं, जो सर्कल है ये वाला है, लेकिन नॉट हार्ड वर्किंग पूछा है इन्होंने, तो हम इसमें हम कौन सा लगा सकते हैं, ए वाला, ठीक है, ये फोर्थ वाला यहाँ ऊपर वाला, ठीक है। ये भी कंक्लूड स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसका ए अजम्पशन आएगा, ठीक है, इसको आप खुद पढ़ो और सॉल्व करो। ये आ जाएगा हमारा पाई चार्ट का, अगर आपको वन डिग्री निकालना आ गई और वन का परसेंटेज आ गया तो आप ये क्वेश्चन आसानी से कर लोगे, ठीक है। जैसे हंड्रेड परसेंट किसके बराबर होगा, थ्री सिक्सटी डिग्री है, तो वन परसेंट किसके बराबर हो जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स। तो ऐसे हमने नाइन थाउजेंड का निकालना है, फिर हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का क्या आंसर है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का है ए और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का क्या है? वो है सी। ठीक है, इन्होंने बोला है कि अगर मनी स्पेंड फुटबॉल पे हम अगर नाइन, नौ हज़ार स्पेंड कर रहे हैं तो बताओ कि हम हॉकी में कितना कर रहे होंगे स्पेंड। ठीक, फर्स्ट में ये निकालना है और सेकंड में। ठीक है, ये कुछ क्वेश्चन थे हमारे मॉक टेस्ट की। अगर फ्रेंड्स आपको अच्छा लगे तो please like and share. Thank you.